हेलो दोस्तों, blender के ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको geometry nodes का यूज़ करके colourful bouncing ball animation create करना सिखाऊंगा, जैसा कि दोस्तों आप इसमें मेरी वीडियो में देख पा रहे हो। तो चलो दोस्तों हम फटाफट ट्यूटोरियल को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या है, इस क्यूब को सिलेक्ट करना है और डिलीट कर देना है। शिफ्ट ए प्रेस करना है, मेश में आ जाना है और यहाँ से प्लेन को चूज़ कर लेना है, इसको थोड़ा स्केल कर देना है। ओके, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से एक नया टैब ले लेना है। डन। फिर क्या करना है, आपको यहाँ पे आ जाना है एडिटर टाइप के ऊपर और यहाँ पर क्लिक करना है। फिर आपको geometry node एडिटर के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक है, इसको मैं थोड़ा साइड में कर देता हूँ। फिर दोस्तों आपको न्यू के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर न्यू के ऊपर क्लिक करोगे आपको ग्रुप आउटपुट और ग्रुप इनपुट मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, हमें यहाँ पर bouncing ball animation create करना है, इसीलिए इस प्लेन को हम क्या करेंगे, बॉल के रूप में कन्वर्ट करेंगे। उसके लिए हमें क्या करना है, एड में जाना है। ठीक है, और यहाँ पर आ जाना है दोस्तों पॉइंट के ऊपर, डिस्ट्रीब्यूट पॉइंट ऑन फेसेस के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, इसको यहाँ पर लाकर सेट कर देना है। जैसे दोस्तों आप इसको यहाँ पर सेट करोगे, आप देख पा रहे हो यहाँ पर छोटे-छोटे पार्टिकल्स क्रिएट हो गए हैं। ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, सभी पार्टिकल्स की पोजीशन को सेट कर देंगे। ठीक है, तो आपको एड में जाना है और यहाँ पर सर्च करना है सेट पोजीशन। जैसे ही दोस्तों आप सेट लिखोगे यहाँ पर आ गया सेकेंड नंबर का ऑप्शन है सेट पोजीशन। आपको क्या करना है, इसको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर लाकर कनेक्ट कर देना है। ओके, यहाँ पर ये कनेक्ट हो गया। अभी दोस्तों हमें करना क्या है, ये जो बॉल दिख रहे हैं ना, ये कैसे दिख रहे हैं, अच्छे नहीं लग रहे हैं। ठीक है, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, एड में जाएंगे, मेश में जाएंगे और एक यूवी स्फीयर को चूज़ कर लेंगे। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, इस यूवी स्फीयर को इस बॉल में कन्वर्ट कर देंगे, मतलब सेट कर देंगे। तो वो कैसे करना है, आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एड में जाना है और दोस्तों यहाँ पर आ जाना है इंस्टेंसेस के ऊपर और यहाँ पर है ना इंस्टेंसेस ऑन पॉइंट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और इसको यहाँ पर लाकर रख देना है। डन। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर है यूवी स्फीयर, यहाँ पर माउस को रखना है और इसे पिक करके यहाँ पर ला देना है। आप दोस्तों ऐसे लाओगे तो यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट इन्फो नाम का नोड आपको मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप यहाँ से ड्रैग करके यहाँ पर नहीं लाओगे कोई बात नहीं है, आप सिंपली है यहाँ पर जाओगे, ऑब्जेक्ट लिखोगे तो आ गया ऑब्जेक्ट इन्फो, इसको हम यहाँ पर लाकर रख देंगे और इसको पिक करेंगे, इस यूवी स्फीयर को सेट कर देंगे। ठीक है, और ये geometry node है तो यहाँ पे हम इंस्टेंसेस के ऊपर क्लिक कर देंगे, मतलब इसको सेट कर देंगे। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर सेट करोगे, आप देख पा रहे हो यहाँ पर बहुत सारे बॉल आपको दिखाई दे रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको तो पहले ऊपर ले लेंगे और इसको हम छोटा करेंगे। ठीक है, तो आपको क्या करना है, टेप प्रेस करके आ जाना है एडिट मोड में। ठीक है, और इसको ए प्रेस करना है, सिलेक्ट करना है और इसको स्केल कर देना है। ओके, इतना हम इसको स्केल कर देते हैं। ठीक है, अभी क्या करेंगे, वापस से टेप प्रेस करके आपको आ जाना है ऑब्जेक्ट मोड में और इसको सिलेक्ट कर लेना है, सेवन प्रेस कर देना है और टॉप में आ जाना है। दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हो ये जो सभी बॉल है ना एक दूसरे से कनेक्टेड है। ठीक है, तो हमको क्या करना है, इसको सेपरेट कर देना है। तो आपको यहाँ पर आ जाना है रैंडम, यहाँ पर है पॉइजन डिस्क, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ऐसे बढ़ा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये सेट हो गया। अगर आप इसको काउंट को ज़्यादा रखना है तो आप काउंट को ज़्यादा रख सकते हो और यहाँ से इसको आप सेट कर सकते हो, ओके, जैसी आपकी इच्छा हो, राइट, ठीक है। अभी दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पर एनिमेशन सेट करेंगे। कैसा एनिमेशन सेट करेंगे, ये जो बॉल है ऊपर जाए और नीचे आती रहे, ठीक है। दोस्तों एनिमेशन सेट करने के लिए हमें मैथ नोड और वेक्टर मैथ नोड की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एड में जाना है और यहाँ पर सबसे पहले सर्च करना है मैथ, ठीक है, एम ए टी एच। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर मैथ आ जाएगा, इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर लाकर सेट कर देना है, ठीक है। और वापस से जाना है और यहाँ पर सर्च करना है वेक्टर मैथ, ओके, आ गया। इसको हम लाकर यहाँ पर सेट कर देंगे। फिर क्या करना है दोस्तों, आपको इसको और इसको कनेक्ट कर देना है, डन। यहाँ पर आ जाना है, यहाँ पर लिखा हुआ है एड, तो आपको क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई कर देना है और दोस्तों यहाँ पर आपको फ्रैक्शन कर देना है, डन। अभी दोस्तों हम क्या करेंगे, वेक्टर मैथ को सेट पोजीशन में कनेक्ट कर देंगे। तो आपको सिंपल है, यहाँ पर इसको कनेक्ट कर देना है, डन। और दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर एनिमेशन सेट करना है। अब एनिमेशन सेट करने से पहले आपको क्या करना है, इसको डुप्लीकेट करना है। तो शिफ्ट डी दबाना है, डुप्लीकेट कर देना है और ये वाले वैल्यू को इसमें कनेक्ट कर देना है, ओके। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर जाना है फ्रिक्शन और इसको सिंपली ऐड कर देना है, ओके, डन। अभी दोस्तों यहाँ पर हम प्लस माइनस कर रहे हैं तो कुछ भी नहीं हो रहा है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आ जाना है और इसको कर देना है वन, ओके। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको अगर प्लस माइनस कर रहे हैं तो आप देख पा रहे हो ये ऊपर नीचे आ जा रहा है, ठीक है। तो हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर एनिमेशन सेट करना है। अब एनिमेशन सेट करने के लिए आप कैसे कर सकते हो, यहाँ से डायरेक्टली कर सकते हो की फ्रेम वन टू थ्री फोर सेट करके। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बहुत ही अमेजिंग चीज़ बताने जा रहा हूँ जो आपको कोई नहीं बताएगा। आपको क्या करना है, लिखना है hashtag frame divide by twenty four, okay. अब दोस्तों ये आप देख पाओगे यहाँ पर ये एनिमेशन सेट हो गया। हमने यहाँ पर कोई भी एनिमेशन सेट नहीं किया, लेकिन यहाँ पर हमने क्या है, एक ड्राइवर ऐड कर दिया, ठीक है। ये आपको कोई नहीं बताएगा। अभी दोस्तों आप देख पा रहे हो ये ऊपर जा रहा है, ठीक है, ऐसे ऊपर जा रहा है लेकिन नीचे नहीं आ रहा है। तो हम इसको कैसे सेट करेंगे, उसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, फ्लोट कर्व नोड का यूज़ करेंगे। तो आपको यहाँ पर आ जाना है और सर्च करना है फ्लोट कर्व, ओके, सिंपल है, आ गया। इसको हम यहाँ पर सेट कर देंगे, ठीक है, ओके, ये यहाँ पर सेट हो गया। अभी दोस्तों आप देख पा रहे हो यहाँ पर कुछ इस प्रकार सा है। तो आपको क्या करना है, इसको ऐसे नीचे ला देना है, फिर यहाँ पर इसको ऐसे कर देना है, ओके। अब दोस्तों आपको उसको प्ले करके देखना है। आप देख पा रहे हो दोस्तों ये ऊपर नीचे आ जा रहा है, ठीक है, लेकिन अभी बहुत ही स्लो है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको टू कर देंगे, ये थोड़ा फास्ट हो जाएगा। दोस्तों हमने सब कुछ तो सेट कर दिया, लेकिन दोस्तों यहाँ पर सभी जो बॉल है ना एक साथ गिर रही है। हमको ऐसा नहीं सेट करना है, हमको इसको रैंडम कर देना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जाएंगे और सर्च करेंगे रैंडम, आ गया दोस्तों रैंडम वैल्यू। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको लगा रख देना है। ओके, और इसको हम इससे कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों आप देख पा रहे हो ये अभी रैंडम वैल्यू हो गया है, अलग अलग गिर रहे हैं, राइट। हमने दोस्तों यहाँ पर हर एक चीज़ को सेट कर दिया है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इसके अंदर मटेरियल को सेट करेंगे, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में दिखाया था, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इसको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। फिर दोस्तों आपको यहाँ से आ जाना है शेडर एडिटर के ऊपर। मैं अभी एनिमेशन को पहले रोक देता हूँ। ओके, शेडर एडिटर के ऊपर हम आ गए। फिर आपको क्या करना है, न्यू के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप न्यू के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको मटेरियल आउटपुट और प्रिंसिपल BSDF मिल जाएगा। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर सर्च करना है ऑब्जेक्ट इन्फो, ठीक है। आ गया, इसको सिलेक्ट करके यहाँ पर लाकर रख देना है। और ये रैंडम है ना दोस्तों, आपको बेस कलर से कनेक्ट कर देना है। अभी यहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि हम क्या हैं दोस्तों, सॉलिड व्यू पोर्ट पर हैं। तो हम क्या करेंगे, मटेरियल प्रीव्यू के ऊपर आ जाएंगे जेड प्रेस करके, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हो ये थोड़ा कलरफुल दिख रहा है क्योंकि हमने क्या किया है, ये वाले रैंडम को बेस कलर से कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। अभी दोस्तों हमें थोड़ा सा और वर्क करना है, आपको वापस से एड में जाना है और यहाँ पर सर्च करना है कलर रैंप, ठीक है, C O L O R colour ramp आ गया। इसको यहाँ पर लाकर सेट कर देना है, ये ऑटोमेटिक यहाँ पर सेट हो जाएगा। ओके, सेट हो गया। आपको दो तीन बार प्लस के ऊपर क्लिक करना है। ओके, एक बार और कर देते हैं, यहाँ पर आ गया। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, कलर को हम डिफाइन करेंगे यहाँ से, ठीक है। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसको मैंने ये वाला कलर दे दिया, इसको मैं दे देता हूँ ये वाला कलर, इसको मैं दे देता हूँ ये वाला कलर। ऐसे ही दोस्तों आपको अलग-अलग कलर को चूज़ कर लेना है जो आपको अच्छा लगे, ठीक है। ओके, हो गया। आपको क्या करना है, इसको शेड स्मूथ कर देना है राइट क्लिक करके। तो ये सब क्या हो गया, शेड स्मूथ हो गया, ठीक है। यहाँ से दोस्तों आपको इसको थोड़ा मेटेलिक कर देना है, ओके, और रफनेस थोड़ा डाउन कर देना है। इससे क्या होगा, ये थोड़ा और चमकदार हो जाएगा। ओके दोस्तों, यहाँ पर हमने बहुत ही आसान तरीके से कलरफुल बॉल एनिमेशन को geometry nodes का यूज़ करके बना लिया है। I hope दोस्तों आपको यह ट्यूटोरियल समझ में आ गया होगा और आप भी मेरी वीडियो को फॉलो करके बहुत ही आसान तरीके से कलरफुल बॉल एनिमेशन को क्रिएट कर पाओगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक और नए ट्यूटोरियल के साथ। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।